बहुत अच्छे कुकीज़ हैं, बहुत मज़ा आएगा और प्रॉपर जो Danish Cookies होते हैं ना वही टेस्ट आएगा। सिर्फ इसमें वो टिप याद रखिए जो मैंने आपको बताई थी कि
अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है मेरी किचन क्वींस का? तो आज आप फिर तैयार हैं इतनी ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी के लिए। मैं बना रही हूँ Danish Cookies, वो जो Butter Cookies होते हैं ना, ये वो बना रही हूँ। और प्लीज़ ये क्वेश्चन किसी ने नहीं पूछना कि बटर की जगह ऑयल डाल सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ये Butter Cookies हैं। यहाँ पे मेरा सैड फेस भी देख लें। ये सारा सामान मैंने अच्छे खासे पैसे लगा के ख़रीदा था बेकिंग क्लासेस के लिए, लेकिन टैलेंट की कदर होती नहीं है। जब प्रॉपर बेकिंग क्लासेस के तरीके से स्टार्ट की थी तो किसी ने मेरी वीडियोस नहीं देखी थी, तो बस अब ये मैंने सामान रखा हुआ है। सो बहरहाल सिखा तो अभी भी रही हूँ, वीडियोज़ को देखते रहें तो आप बेकिंग सीखते जा रहे हैं। माशाल्लाह से कमेंट्स मुझे आते रहते हैं, पर प्रॉपर क्लासेस जो है टाइम और मेहनत मांगती हैं, लेकिन उतना रिज़ल्ट नहीं आता, तो मैंने उसको बाय बाय कर दिया था। But it's okay, baking classes नहीं है तो कोई बात नहीं। Stay with me, keep watching my channel. आपको पता है मैं जो भी बेकिंग कुकिंग आपको सिखाती हूँ, एक एक टिप, निटी ग्रिटी, सारी माइन्यूट डिटेल्स भी जो होती हैं वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। I make sure कि मैं सारी बेकिंग आपको सिखाऊँ। कुकिंग तो सबको ही आती होती है, जो बिगिनर भी होते हैं जल्दी सीख जाते हैं। आपने अगर मास्टर बनना है ना बेकिंग में, तो वो आप मेरा चैनल देखते रहें हर सूरत में, क्योंकि बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं और रेगुलर देखते रहेंगे तो सीखते चले जाएंगे। तो मैंने अवन को प्री हीट पे लगा दिया है 150 डिग्रीज़ पे, अपर लोअर रॉड पे। और ये जो बटर है ये मैंने, अ, प्री, प्री हीट <laughs> ये मैंने रूम टेम्परेचर पे किया हुआ है और निकाल के रख दिया था फ्रिज से, ठीक है। और इसमें मैंने चीनी डाली है। अब ये जो शुगर है ना, ये छोटे ग्रेन वाली शुगर है, बारीक चीनी नहीं जिसको बोलते। आपने पाउडर बना के चीनी का नहीं डाल देना, अगर मोटी चीनी है तो उससे अच्छा रिज़ल्ट नहीं आएगा, कुकीज़ बहुत फैल जाएंगे। तो बारीक चीनी डालें, अगर आपके पास मोटी है तो उसको थोड़ा सा ग्राइंड करके ना बारीक चीनी बना लें। अगर पाउडर बनाएंगे तो अगेन I am telling के रिज़ल्ट अच्छा नहीं आएगा। अच्छा, अब हमने इसको इतना ज़्यादा बीट करना है कि ये देखें कितनी लाइट एंड एरी हो गया, फ्लफ़ी हो गया है। पहले येलो कलर का था, अब ऑफ वाइट रह गया। तो इसके अंदर हम रूम टेम्परेचर पे egg yolks डालेंगे। Yes, only egg yolks, no egg white allowed in this recipe. <laughs> तो egg yolks डाल के भी मैं इसको विस्क कर रही हूँ। अच्छे से हमने विस्क करना है। विस्क करने में आपने जो है ना कंजूसी नहीं करनी है। इसके अंदर मैंने डाला है सॉल्ट और साथ में Vanilla essence और साथ में रूम टेम्परेचर पे दूध। और अब दोबारा से इसको हम अच्छी तरह से विस्क करेंगे। जब ये, अ, ऑयल बेस होती है और इसके अंदर आप लिक्विड डालते हैं वाटर बेस, तो उसको टाइम लगता है मिक्सचर को होमोजेनाइज होने में, यानी कि इकट्ठा होने में। तो आपने अपना टाइम लगाना है, एफर्ट लगानी है। जितनी ज़्यादा आप इसको बीट करेंगे उतना ही ज़्यादा रिज़ल्ट आएगा। आए मैं आपको दिखाती हूँ कैसा रिज़ल्ट है। तो ये देखें, शुगर डिज़ोल्व बिल्कुल नहीं होगी, आपने परेशान नहीं होना कि हमने तो इतना बीट किया शुगर डिज़ोल्व नहीं। ये ग्रेन्स नज़र आ रहे हैं ना, इसी तरह ही नज़र आते रहेंगे। ये बेकिंग में बेक होते हुए शुगर डिज़ोल्व होगी और कुकीज़ का थोड़ा सा साइज़ इंक्रीज़ करेगी। इसके अंदर हमने कोई भी बेकिंग पाउडर सोडा डाला नहीं है। So the only thing that's gonna help is the sugar. अब मैंने मैदा लिया और इसमें मैंने कॉर्नफ्लावर डाल के मिक्स कर दिया है और इसको हम सिफ्ट करके डालेंगे हमारी जो बटर बेस है। इसके अंदर हमने ऐसे नहीं डाल देना कि जस्ट सारा का सारा उसके अंदर डाल दिया और मिक्स कर दिया। सिफ्टिंग भी इसको क्रमली बनाने में, इसको एरियन अच्छा सा बनाने में ना, कुकीज़ को डैनिश टच देने में हेल्प करेगी। सो मेक श्योर कि आप अपने जो मैदा और जो कॉर्नफ्लावर है इसे पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद सिफ्ट करेंगे। सारा कुछ हमने सिफ्ट कर लिया और अब हमने इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज़ नहीं करना, अब हमने स्पैचुला यूज़ करना है और इसको नॉर्मल जैसे भी आप अच्छे से इसको चाहे हाथ से कर लें चाहे स्पैचुला से, बट अब हमने इलेक्ट्रिक मिक्सर यूज़ नहीं करना और इसको अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें कि सारा मैदा और जो बटर है वो अच्छे से कंबाइन हो जाए। तो बस हमारी ये जो कुकी डो है ये तैयार हो गई है ज़बरदस्त किस्म की। ये आपने देखा है सॉफ्ट सी डो बनती है। और बस अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसे डाल लेंगे इसमें पाइपिंग बैग में। ये जो मेरे पास जो पाइपिंग टिप है ना, मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी पतली टिप है, तो मैं ट्राई ज़रूर करना चाह रही हूँ क्योंकि इसकी शेप बहुत अच्छी है। तो अगर इसमें से कुकीज़ अच्छे से निकल आए ना तो फिर बड़ी प्यारी शेप बनेगी। लेकिन खैर मेरे पास उसके अलावा जो वो कुकी मोल्ड होता है वो भी है, तो अगर ये अच्छे ना रिज़ल्ट आया तो फिर मैं कुकी मोल्ड यूज़ कर लूँगी। ये देखें, ये नहीं अच्छा नहीं रिज़ल्ट आ रहा था तो फिर मैंने इसको छोड़ दिया और दूसरी पाइपिंग टिप है उसको मैं लगा दूँगी और उसको भी चेक कर लूँगी। अगर आगे से थोड़ी सी टिप वाइड होती ना तो बड़ा ही प्यारा और डिफाइंड, वेल डिफाइंड रिज़ल्ट आना था, बट इट्स ओके। दूसरी लगा के देखते हैं। दूसरी आगे से तो वाइड है लेकिन उसके ऊपर ना ये जो टिप्स है, टिप है ना ये पॉइंटेड से, ये इतनी अच्छी नहीं बनी हुई है। तो इस वजह से मुझे लग रहा था कि इसका तो रिज़ल्ट मुझे जो चाहिए वो तो आएगा ही नहीं क्योंकि इतने डिफाइंड किस्म के कुकीज़ बनेंगे नहीं और वही आप देखें उस तरह से नहीं बने। तो मैं हो गई मायूस कि चलो भाई ऐसे ही ये मैंने इसके अंदर डाला है, चलो कोई नहीं। तो अब हम अपना जो कुकी के लिए इस काम के लिए बनी हुई चीज़ है उसी को यूज़ करेंगे अपना <laughs> गैजेट। तो ये देखें कितना प्यारा रिज़ल्ट आएगा। और अब हम ये वाला पाइपिंग टिप यूज़ कर लेंगे। चलें जी स्टार्ट करते हैं। Danish Cookies के लिए आपने एक तो बीटिंग बहुत ज़्यादा करनी है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। दूसरी बात, आपने बटर जो है ना, होममेड बटर, मुझे नहीं पता क्या रिज़ल्ट आएगा, सो मैं नहीं बता सकती कि यूज़ करें या ना करें, वो आप अपने तौर पे ट्राई करके देख लें। अच्छा, तीसरी बात यह कि Vanilla Essence की क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपके पास जो Vanilla Essence है आपको वो किसी भी बेकिंग आइटम में डाल के ऐसे लगता है कि कैंडी वाला, टॉफ़ी वाला फ्लेवर आ गया, तो फिर उससे डैनिश कुकी वाला रिज़ल्ट नहीं आएगा, लेकिन हाँ कुकीज़ बनेंगे फिर भी मज़ेदार और टेक्सचर तो वही आएगा। तो आपकी मर्ज़ी, आप बेशक डाल लें। लेकिन अगर आपको परफेक्ट Danish Cookies चाहिए तो फिर आप वनीला भी अच्छी वाले फ्लेवर की यूज़ करें। जो प्रॉपर वनीला का फ्लेवर होता है ना, डैनिश कुकी का सीक्रेट वही होता है।
बस इस तरह से हम cookies को शेप देते जाएंगे और बैचेस जो हैं वो हम अवन में रखते जाएंगे और नेक्स्ट बैच तैयार कर लेंगे। इसमें कोई बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वगैरह कुछ नहीं है, सो कोई फ़िक्र की बात नहीं है कि ये दूसरा बैच बाहर पड़ा हुआ है। फिफ्टीन मिनट्स लगते हैं तकरीबन, टेन से फिफ्टीन मिनट्स बेक होने में। तो आप देख लीजिएगा कि अगर ऊपर से गोल्डन हो जाएगा तो ये cookies जो हैं वो रेडी हो गए हैं। और एक और टिप बता दूं, जब भी cookies को निकाला जाता है अवन से वो नरम नरम ही लगते हैं, लेकिन उनको थोड़ी देर पड़ा रहने देना होता है। जब वो रूम टेम्परेचर पे आते हैं तो फिर वो क्रम्बली होते हैं और क्रिस्पी हो जाते हैं। तो बहरहाल मेरे लिए तो स्ट्रेस बस्टर होता है कसम से ये बेकिंग जो है ना, बड़ा ही मज़ा आता है। इनको मैं रख दूँगी अवन में बेक होने के लिए और अपर लोअर रॉड दोनों मैंने ऑन रखी हुई हैं, आपने भी दोनों ऑन रखनी है। नेक्स्ट बैच हम उतनी देर बना लेते हैं, तो मैंने सोचा कि इसको डिफरेंट वे में बना लेते हैं। Danish Cookies जो है उनके ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें लगी होती हैं, जैसे कि ज़्यादातर तो जैम लगा होता है और फिर इसके ऊपर रेजिन्स भी होते हैं। चॉकलेट चिप्स मैंने रेयरली देखे हैं, लेकिन अब इतनी वैरायटी आ चुकी हुई है कि इनोवेशन रेसिपीज़ में कि बस मज़ा आ जाता है देख के। Danish Cookies का बॉक्स लेके आए ना तो बड़ा मज़ा आ जाता है। और लेकिन वो जो Danish Cookies ओरिजिनल के ऊपर जो रेजिन्स लगे होते हैं वो मुझे यहाँ पर कहीं नहीं नज़र आए। तो खैर मेरे पास तो जो नॉर्मल किशमिश है मैं वही वाली लगा दूँगी। आप भी किशमिश लगा सकते हैं, वैरायटी लगानी है, चॉकलेट लगा लें या बादाम थोड़े से कूट के जो वो लगा लें, पिस्ते लगा लें, या आप इसके ऊपर चॉकलेट चिप्स, हाँ वो तो मैंने आपको बता दिया है, वो कुछ भी जैम वगैरह कोई भी चीज़ आपको पसंद है जो cookies पे नॉर्मली लगाई जा सकती है आप लगा सकते हैं, बहुत मज़े के लगेंगे। तो ये देखें जी, ये एक बैच हमारा तैयार हो गया है, माशाल्लाह बहुत प्यारा कलर आया है। ये देखें कुछ कुछ जो हैं वो cookies डार्क ब्राउन भी हो गए हैं। तो फिर नेक्स्ट जो है बैच में मैं क्या करूँगी कि थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखूँगी। मैं वीडियो बनाने के चक्कर में इतनी जो है ना वो तवज्जो मेरी यहाँ पे हुई पड़ी थी कि मेरे ज़हन में ही नहीं रहा कि मैं देख लूँ, और मैंने डायरेक्ट फिफ्टीन मिनट्स पे लगाया हुआ था तो थोड़े से ज़्यादा ही गोल्डन हो गए ऊपर से। तो नेक्स्ट जो है वो मैंने तकरीबन ऐसे कह लें कि ट्वेल्व मिनट्स के अंदर ये cookies रेडी हो गए थे। ये देखें ऊपर से अच्छे से गोल्डन हुआ, लाइट लाइट सा टच आया है और नीचे से भी अच्छे से गोल्डन हुआ है और बस ये डन हो गए हैं। इनको मैं रूम टेम्परेचर पे पड़ा रहने दूंगी, जो ही ठंडे होंगे तो फिर मैं आपको एंड रिज़ल्ट दिखाऊंगी। थर्ड बैच भी रेडी हो गया है और माशाल्लाह से काफ़ी सारे cookies बन जाते हैं। ये जो मैंने आपको रेसिपी बताई है क्वांटिटी उसमें, लेकिन इसको हाफ ना करना क्योंकि इतनी मेहनत करके आप बना रहे होंगे ना तो उसमें फिर यह है कि सारे मज़े से इंजॉय तो कर सकें। मेरे घर में तो यही होता है, cookies बनते हैं तो हर एक को लग रहा होता है मेरे हिस्से तो आए नहीं है, मेरे हिस्से तो आए नहीं है, मैंने तो कुछ खाया नहीं। <laughs> तो ये है जी फाइनल लुक, देखें माशाल्लाह कितने प्यारे लग रहे हैं और आप भी ज़रूर ज़रूर ट्राई करना, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़े के लगेंगे। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। अब आप ये आवाज़ सुने इसकी, अभी मैं थोड़ी देर खामोश रहूँगी।
नॉर्मली घर पे cookies बेक किए जाते हैं तो वो काफ़ी हार्ड से होते हैं। ये देखें ये कितने खस्ता तो हैं ही हैं, लेकिन नरम कितने हैं। ये देखें हाथ से प्रेस करें तो ये सारे भुरभुरे हो जाते हैं। तो ये तो मार्केट से ज़्यादा अच्छे cookies हैं। मैंने आपको ख़जाने जैसी रेसिपी दे दी है, तो ज़रूर ट्राई करना।
इतनी प्यारी ट्रे मैंने डेकोरेट की थी, आपको इसका रिजल्ट दिखाने के चक्कर में मैंने सारे cookies तोड़ दिए हैं। इतने खस्ता cookies बनते हैं ना, बिल्कुल भुरभुरे से जो होते हैं ना, ये वो cookies बनते हैं बिल्कुल क्रम्बली से, और बिल्कुल भी सॉगी नहीं बनेंगे, बिल्कुल भी सॉफ्ट और गुई से नहीं बनेंगे, बिल्कुल क्रम्बली से बनेंगे, जिसको आप क्रंची भी बोल सकते हैं, क्रिस्पी भी बोल सकते हैं। बहुत अच्छे cookies हैं, बहुत मज़ा आएगा। और प्रॉपर जो Danish Cookies होते हैं ना, वही टेस्ट आएगा। सिर्फ इसमें वो टिप याद रखिए जो मैंने आपको बताई थी कि वेनिला अच्छी वाली क्वालिटी का, जिसका कैंडी वाला टेस्ट होता है, वो वाली वेनिला से Danish cookie का फ्लेवर नहीं आएगा। वेनिला अच्छी वाली डालनी है, वरना कोई बात नहीं, जो भी वेनिला है वही जो मेरी एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड स्टेटमेंट है, घर पे ही खाना है ना, खैर सब चलता है। <laughs> तो एंजॉय करें, आप भी बनाएं, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो मैं इसको एंजॉय करती हूँ, फैमिली के आने का वेट करती हूँ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ मेरी तरफ से।